हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
नमस्कार दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे बेहद खास प्रोग्राम jyotish gyan में। मैं हूं आपके साथ मोनिका ग्रोवर। दर्शकों, लगातार हम आपको बता रहे हैं कि कैसे आप फरवरी के मंथ को बेहतर बना सकते हैं, खूबसूरत बना सकते हैं, उन्नतशाली बना सकते हैं। तो आज भी आपको यही जानकारी देंगे, विशेष प्रकार के उपाय आपको बताएंगे आपकी राशि अनुसार। तो आइए प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं और स्वागत करते हैं the famous palmist, astrologer and vastu expert professor Dharmendra Sharma ji का। नमस्कार सर।
नमस्कार
सर, बात करेंगे कर्क राशि के लिए। कर्क राशि के जातक फरवरी मंथ के लिए अपनी राशि अनुसार क्या विशेष उपाय अपनाएं, जानना चाहेंगे।
जी। आइए दर्शकों, बात करते हैं कर्क राशि की। 2019 फरवरी में कर्क राशि वाले जातक ऐसा क्या करें कि जिससे जीवन में एक बड़ा परिवर्तन आए। आपकी राशि बड़ी परिश्रमशील राशि है, बड़ा मेहनत करनी पड़ती है आपको। आपके जीवन का हर क्षण सुखद व्यतीत हो, हम ऐसी भगवान से कामना करते हैं। और आज इस कार्यक्रम में फिर पुनः दो तीन उपाय बड़े छोटे छोटे से आपके लिए लेकर के प्रस्तुत हुए हैं, खासतौर से जिनकी कर्क राशि है। आपकी राशि कर्क है, जब जन्म आपने लिया उस वक्त में ये आपकी राशि पर चंद्रमा यानी कि कर्क राशि के चंद्रमा थे, आपकी राशि कैंसर हुई, कर्क हुई। या जिनके पुकारते नाम से कर्क राशि बनती है वो लोग भी इन उपायों को अवश्य करें। पिछले महीने में हमने आपको उपाय बताए, आगे भी बताते रहेंगे, हमारा आपसे वादा है, ताकि जीवन में कुछ ना कुछ आप बेटर करते रहें और कुछ बेटर रिजल्ट आपको प्राप्त होता रहे। बूंद बूंद से घड़ा भरता और बूंद से खाली हो जाता। आप जिनकी कर्क राशि है, आपकी राशि के जो स्वामी ऑनर ग्रह हैं वो चंद्रमा है। चंद्रमा का रंग सफेद होता है। चंद्रमा मन को भी देखते हैं, यानी कि मन के भी पर्यायवाची चंद्रमा होते हैं। चंद्रमा मनसो अजायत, आपने सुना भी हो ये बात। अब जिनकी कर्क राशि है वो फैब के महीने में हमें क्या करना है। अब देखो, इत्तेफाक की बात है, इस बार फरवरी का महीना बहुत ही, मैं तो कहता हूँ बड़ा अच्छा महीना है, क्योंकि सारे दिन चार चार आ रहे हैं। अब आपकी राशि का जो दिन है वो सोमवार बनता है, तो चार सोमवार हैं, चार मंगल हैं, चार बुध हैं, मतलब बड़ा अच्छा संयोग इस बार बहुत वर्षों के बाद ऐसा बना है। अब देखिए, सोमवार की सुबह आप थोड़ा सा जल्द उठ जाएं और जिस समय आप रविवार की शाम को सोते हैं, उस वक्त अपने सिराने किसी पात्र में जल भर के रखें। जल का संबंध भी चंद्रमा से होता है। सोते समय रविवार की रात्रि में आप जल भर करके अपने सिरहाने रखें और सुबह सुबह उठते ही सबसे पहले आपने उस जल को देखना है। जिनकी कर्क राशि है, सोमवार की सुबह उठते ही आपने उस जल के दर्शन कर रहे हैं और वो जल दर्शन करने के बाद अपना, यानी कि उसमें चेहरा दिखे ना दिखे, आपने बस जल को देखना। उस जल को बाद में आप किसी प्लांट में, गमले में, कहीं भी आप उसको डाल दीजिएगा। ऐसा आपको चार सोमवार करना है। शीतलता पैदा होगी, आपकी राशि आपको लाभ देने लगेगी, आपके रुके हुए कार्य कहीं ना कहीं सफलता की तरफ आपको ले जाएंगे। आगे बढ़ते हैं। दूध, दूध से बना कोई भी आइटम, चाहे वो मिठाई हो या घर में कोई भी चीज़ आपने पुडिंग वगैरह कुछ भी बनाया है, आपने सोमवार के दिन दूध से बना कोई भी आइटम अपने भोजन में जरूर लेना है। कब लेना है? शाम के समय। ख़ास तौर से महिलाएं दक्ष होती हैं बनाने में, तो वो अपने परिवार के लिए जिन जिन बच्चों की ये राशि है सब मिल बांट करके खाएं, लेकिन जिनकी राशि कर्क है उनको थोड़ा थोड़ा, यानी कि स्वीट डिश एक तरह से कोई भी वाइट मिठाई उनके लिए बनावें या फिर बाजार से मंगा लें, थोड़ा थोड़ा जरूर दीजिएगा। इससे आपको बहुत, आपकी राशि, देखो ये सब छोटी छोटी बातें होती हैं, लेकिन इनसे कहीं ना कहीं हमें जीवन में लाभ की प्राप्ति जरूर होती है। आगे बढ़ते हैं। चावल का दान, यानी कि या तो चावल को बॉईल कर लिया जाए, उबाल लिया जाए, उबला हुआ चावल सोमवार की सुबह सुबह पक्षियों को डाला जाए। चाहे आप थोड़ा सा डाल दें, भाई थोड़ा सा चावल चावल उबलने में कितना समय लगता, पाँच दस मिनट मुश्किल से लगते हैं, तो आप थोड़ा सा चावल उबाल लें और उबला हुआ चावल आप पक्षियों को डालें। अगर आपके पति कहीं बाहर रहते हैं, बहुत लोग हमें पूछते हैं कि ये उपाय हम पति के लिए कर सकते हैं, बहुत लोग पूछते हैं कि क्या ये उपाय हम बेटे के लिए, बेटी के लिए कर सकते हैं, तो साहब बिल्कुल कर सकते हैं आप। तो उबला हुआ चावल चार सोमवार सुबह सुबह हम पक्षियों को डालें, बहुत अच्छा इससे लाभ मिलेगा। महिलाएं खास तौर से चांदी जरूर धारण करें। जो शादीशुदा महिलाएं हैं, नुपुर जिसको हम बिछुआ कहते हैं, वो जरूर पहने। पायजेब आप सोमवार के दिन जरूर पहने। मतलब चांदी धारण करने से भी हमारी राशि पर विशेष प्रभाव पड़ता है और मन में शीतलता, सौम्यता आती है।
पुरुष क्या करें? एक तो हमने उबला हुआ चावल आपको बता दिया। एक सुबह सुबह पानी का दर्शन करें जो आपने रात को सिरहाने भर करके रखा है। और शाम के भोजन में हम पुरुषों या महिलाएं हों, सफ़ेद रंग की कोई भी मिठाई हम ज़रूर यूज़ करें। बस ये सिंपल से उपाय आप चार सोमवार करें। दोनों के लिए सेम उपाय हैं, महिला हो या पुरुष हो, कोई भी कर सकती है। लेकिन जो चांदी का आइटम पहनना है, जैसे बिछुआ है, पाजेब है, वो तो देखो भाई महिलाएं पहनेंगी, पुरुष तो पहनेंगे नहीं, तो वो महिलाएं कर लें, बाकी महिलाएं अन्य उपाय भी कर सकती हैं। आपके छोटे बच्चे हैं, पढ़ाई में उनका मन नहीं लगता, मन पढ़ाई से उचट जाता, या किसी व्यक्ति का अपने रोजगार पर मन नहीं लगता, अपनी फैक्ट्री में जाने को मन नहीं करता, दुकान खोलने को मन नहीं करता, वर्क करने को मन नहीं करता, आलस्य बना रहता है, तो हर रविवार की रात को जल भर के रखा जाए और सोमवार की सुबह उसको देखा जाए और वो बाद में किसी गमला में या कहीं पर भी उसको हम डाल सकते हैं, कोई ऐसा दोष वाली बात नहीं है। रात्रि के भोजन में सफ़ेद मिठाई का प्रबंध कर लिया जाए और चांदी जरूर ऐसे लोगों से धारण कराई जाए, उबला हुआ चावल पक्षियों को डलवाया जाए। बस आप ये करें, फरवरी के महीने में ईश्वर की कृपा से आपको बहुत लाभ होगा। मार्च के अति विशेष उपाय आप सुनना ना भूलिए, बहुत विशेष उपाय मार्च के महीने में हम आपको बताने वाले हैं। आप करेंगे, आपको अच्छा लगेगा, आपके ग्रह तब्दील होंगे और आपकी जो मुश्किलें आपके जीवन में आ रही हैं वो ईश्वर की कृपा से आपकी मुश्किलें दूर हो जाएंगी। तो उम्मीद करता हूँ, भगवान से ऐसा विश्वास भी मैं रखता हूँ कि जिन जिन जातकों की कर्क राशि है उन्हें विशेष प्रकार का लाभ जरूर मिलेगा।
आपने अपना कीमती समय हमें दिया, हमारे दर्शकों को इतने विशेष प्रकार के उपाय बताए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका।
नमस्कार।
तो कर्क राशि के जातक क्या विशेष उपाय अपनाएं ताकि फरवरी का मंथ उनके लिए खुशियों की सौगात लेकर आए, आपने जाना। जरूर उपाय अपनाइएगा, उम्मीद करते हैं ज्यादा से ज्यादा लाभ की आपको प्राप्ति होगी। और अगर आप इसी तरह से और महत्वपूर्ण जानकारियां प्राप्त करना चाहते हैं, विशेष प्रकार के उपाय जानना चाहते हैं, तो यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना ना भूलें। और जीवन की जो समस्याएं हैं उनके समाधान हेतु sharma ji से मुलाकात करना चाहते हैं पर्सनली, तो उसके लिए आप पर्सनल अपॉइंटमेंट ले सकते हैं, या फिर आप कहीं दूर दराज रहते हैं, मुलाकात नहीं कर पा रहे किसी ना किसी रीजन से, तो ऐसे में आप कॉल अपॉइंटमेंट ले लीजिएगा। कॉन्टैक्ट करने का समय रहेगा सुबह दस बजे से लेकर शाम के छह बजे के बीच में। अब चलने की दीजिए इजाजत, नमस्कार।
मैं बहुत दिनों से तलाश में था कि कोई ऐसा मंच मिले या कोई ऐसे मुझे गुरु मिले जो कि मेरे को अध्यात्म क्षेत्र में आगे ले जाने का प्रयास करे। तो अपने गुरुदेव को उसमें दिखा तो मैं डायरी से भी नोट करते गया कौन सी समस्या कैसे सॉल्व होगी, कौन सी समस्या क्या होगी। तो मैं इसके पहले भी कई जगह रहा हूँ, लोग मेरे से पूछते थे हमारा ये प्रॉब्लम है कैसे करना है, वो प्रॉब्लम है कैसे करना है। तो बहुत कुछ चीज़ें ऐसे मतलब मैं संतोष में खोजने का प्रयास करता हूँ कि वो मुझे मिले और जो भी मिला उनसे बहुत कुछ मुझे सीखने को मिला।
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।